हेलो फ्रेंट्स आज में आपके लिए ऐसी कलरिंग किट लाया हूं जो आपकी डे टो डे कलरिंग को बहुत इजी बुना देती है दाट्स ब्लो पेंज चलो अब हम इसकी अन्वाक्सिंग करते हैं इसे फोलना बहुत ही असान है और यह हमें एक छोटा सा प्म दिया जाता है जिसे हम एर बुलो करें कि हमारा कलर शीट पर आ जाते हैं यह हमें इतने सारे कलर्स मिलते हैं यह कुछ क्यूट सी स्टेंसिल्स चलो अब हम कोई स्टेंसिल से बुना भी देखते हैं मुझे अच्छा लग रहे हैं अब बनाता हूं अब मैं आपको एक छोटी सी टिप देना चाहूंगा कभी खबार क्या होता है आपके कालर जो होते हो ड्राय हो जाते हैं तो हमने क्या करना होते हैं एक हलका सा वाट थोड़ा सा वाटर लेकर उसमें एक सेकंड के लिए इस पांप को एसेंबल करते हैं यह एसेंबल हो चुक है यह हमें ऐसे मिलेगा तो हमने इस पांप को निकाल की ऐसे कर देना है और यहां पे हमारा डलेगा पैन अब हम डॉक दिना के देखते हैं जैसे आप देख रहे हैं यह मेरा डॉग दीरे-दीरे कलर आ रहा है मेरे डॉग में अब फ्रेंट्स में आपको फिर से छोटी सी टिप देना चाहिए जैसे यह हमारी स्टेंसिल पे कलर लग गया है तो यह एज़ी वांब एक बार आपको जैसे वांब बॉडर में रखना है और यह क्लीन हो जाएगा और जैसे मैंने स्टेंसिल हटाई आप जैसे देख सकते हैं यह कितना क्यूट सब्सक्राइब बन गया अब हमें सेटी और भी स्टेंसिल से और भी बहुत सारी क्यूट क्यूट चीज़े बना सकते हैं होफ़ोली आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना और इन व्लोपेंस कर लेंगा को डिस्क्रिप्शन बाक्स में विमन जाइगा बाई